हेलो एवरिवन वेल्कम बैक टूबी नैच्रल बीफीट चैनल में आप सभी का बहुत-बहुत शबागत है और अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किये तो प्लीज सब्सक्राइब कर लिजे और बेल आइकन को क्लिक करना बिल्कुल ना बुलिए जिस के कैसे बहुत ज्यादा इसमें बढ़ रहे हैं बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत- खुद के यह सेलफ केर कर सकते हैं यह आज मैं आपको बताऊंगा मतलब इसके जो सिम्टम्स है जो लक्षन है वो क्या है मैं आपको बताऊंगा तो वीडियो को लास तक बने रही है और वीडियो आपके लिए बहुत ज्यादा इंफॉर्मेशन त्यूब होने वाली है तो वी जो भी यह कहता है कि डेल्टा वेरियंट जो है वह ओमाइक्रॉन से भयांकर था बट हम इसे भी बिल्कुल भी नजर अंदाज नहीं कर सकते हैं बहुत कर बारे को उसको हुद के लिए लेना चाहिए कि अगर हम इससे अपने खुझ सकते हैं या हम खुझ भी मतलब खो सकते हैं हमें इसको बिल्कुल भी अप्र के में लेना है तो चेंट शूंद के बारे में जान लेते हैं इसके बहुत ही ज्यादा भारी symptoms है वो पाचों के बारे में मैं आपको बताने जा रहा हूँ तो वीडियो को लाशा इसका जो पहला reason है जो पहला main point है वह थकान बहुती ज़्यादा weakness बहुती ज़्यादा खुद को weak weakness जैसे लगना बहुती ज़्यादा कमजोरी मैसुस होना खाने में मतलब खाने का मन नहीं होना और जो रोजमरार के हमारे काम होते हैं कामों को करने का मन नहीं होना हमें बहुत ज़्यादा यसे पतब चलने में प्राब्लम हो रही है जैसे चक्र जैसे आ रहा का तो फ्रेंड्स अगर आपको यह ऐसा कुछ भी हो रहा है हाला कि यह जो यह जो सिम्टम्स है यह किसी और भी वज़या से हो सकता है बट हमें इसको हजगे में बिल्कुल नहीं लेना चाहिए अगर हमें ऐसा फिल हो रहा है कि हमें मतलब बहुत ज्यादा तफलिक हो रही है विखने था रही है, बहुत ज़्यादा ठकान हो रही है, हमसे कुछ भी काम नहीं करना हो रहा है, तो आप प्लीज एक बार Omicron टेस्ट करा लीजिए, इससे पता चल जाएंगा कि अगर आपको ये ये कमजोरी फिल हो रही है, वो Omicron की वज़े से है, या फिर आपको इसके पीछे की कोई और भी वज़ा है, Friends, Omicron का जो दूसरा सिम्टम्स बहुत बड़ा ये है कि गले, गले को ये बहुत ज़्यादा इफेक्ट करता है, गले में खराश, गले में खराश तो नहीं होती है, पर गले में चुबन होती है, हमारा जो ये गला होता है, यहाँ पर हमें चुबन जैसे फिल होती है, फ्रेंट्स गले में खराश और गले की चुबन ये दोनों अलग अलग टाइप्स है तो हमें गले की चुबन और गले की खराश दोनों को एक नहीं करना है हमारे जो गले में है और इसकी चुब्देने लगता हुए चुब हो isto गल्य में निघलते ही टाइम या खाना घाते टाइम कुछ भी पानी पीते का यहाई होता है और वह सिवियर दर्द होता है यह भी बहुत बड़ा Omicron का Symptoms हो सकता है अगर आपको भी ये Symptoms फील हो रहा है तो प्लीज आप डॉक्टर के पास जाकर Omicron की टेस्ट करा ले या फिर अपने डॉक्टर को इसके बारे में जरूर बताईए अपने डॉक्टर से concern कीजिए फ्रेंड्स Omicron का एक ये भी बड़ा Symptoms हो सकता है कि आपको फीवर आना फ्रेंड्स फीवर के बारे में मैं आपको short note दे दू तो फीवर क्यों आता है हमारे बॉड़ी में जबकि हमारे बॉड़ी में हमारे बॉड़ी में कुछ अबनॉर्मल जैसा फील होता है मतलब पेइन क्रीएट कर रहा है तो हमें फीवर आना लाजमी होता है हाला कि किसे किसी से पेशन covenant में जो फीवर है वो कि हंता हिसा किसीवर किसी किसी पेशन Religia कर रहा है तो अगर आप लोगों को यह इन आ रहा है बट वो जो treatment रहता है वो मतलब एक दिन में एक दिन का treatment रहता है अगर हम problem चालू होने से पहले ही उसको कहतम कर रहे है तो हमें जादा problem नहींगी लगवा दो गोली कहा रहे है घर पर ही बिना डॉक्टर के concern घर पर ही घृपर का रिए प्यार को कम कर हाला कि Omicron के fever में ऐसा भी हो रहा है कि fever आ रहा है patients में और fever वो अपने आप चला भी जा रहा है अब तक के covid के जो delta और covid 19 और Omicron के variant में ऐसा देखा जा रहा है कि यह जो एक मैं आगे आपको बताने जा रहा हूं यह एक common वेरियर, common ही यह है, symptoms है, जो कि है सुकी खासी, जैसे कि हमें COVID-19 भी है, जब हमने देखा था, तब भी हमें खासी होती ही थी, हर patient को सुकी खासी की problem रहती थी, और वो खासी ऐसे रहती थी, कि वो बहुत ज़्यादा जानलेवा ऐसे फील होती थी, मतलब बहुत ज़् painful वो खासी रहती थी, जल्दी से ठीक होने वाली ऐसे खासी रहती थी, हाला कि आपको पताई है कि हमें normal भी खासी होती है, तो बहुत ज़्यादा painful रहती है, बहुत ज़्यादा घराज, गले में दर्द, फीवर, यह सब बहुत ज़्यादा problem होती ही है, यह जो यह viral खासी र रहती है, तो मतलब COVID के सभी variant में यह देखा जा रहा है कि common चलते आने वाली problem है, वो है खासी, सुखी खासी, सुखी खासी हर variant में आ रही है, अगर आपको भी सुखी खासी है, दो-तीन दिन से आप treatment ले रहे हैं और फिर भी ठीक नहीं हो रही है, तो प्लीज अपने डॉक् किजिए या भी Omicron की टेस्ट करा लीजिए, अगर आपकी Omicron की टेस्ट रिपोर्ट नेगेटिव आती है, तो आपके लिए बहुत ही जादा, मतलब आपके लिए यह बहुत ही जादा खुशी ही बात है, जैसे कि friends, COVID में बहुत सारे COVID-19 जो वेरियंट था, उसमें बहुत स सारे symptoms आ रहे थे, जो advanced symptoms थे, वैसे कि Omicron में वो symptoms नहीं देखे जा रहे है, उन में से मैं आपको 4 symptoms बताने जा रहा हूँ, जो Omicron में नहीं देखे जा रही है, जैसे कि हमें COVID-19 जब हुआ था, तब हमारी जो smell, मतलब किसी चीज़ की सुगन लेते थे, हम तो वो हमें थील नहीं होती थी, हमें सुगन नहीं आती थी, हाला कि COVID-19 ठीक होने के बाद भी बहुत दिनों तक यह चीज़ प्रॉब्लम रहती थी, कि हमें किसी भी चीज़ की smell ही नहीं आती थी, हम कोई खाना खा रहे है, हाला कि हमने अगर अपने हाथों में पर्फिम भी लगाया है, तो उसके भी smell हमें नहीं आती थी, और यह problem almost सभी को होती थी, तो Omicron variant में यह problem नहीं हो रही है, हाला कि Omicron में और नहीं problem नहीं हो रही है, वह यह है कि खाना खाने में भी लोगों को problem नहीं हो रही है, जैसे कि COVID-19 हुआ था, तब बहुत से लोग खाना खाना पीना छोड़ र रहे थे, वो कुछ भी खाते थे, तो उनको feel नहीं हो रहा था, कि यह क्या चीज है, बस वो आखों से खा रहे थे, और टेस्ट तो उनको कुछ भी feel ही नहीं हो रहा था, बेट फिर भी जिंदा रहने के लिए खाना ज़रूरी है, तो वो लोग बिचारे खा रहे थे, तो य वेरियंट में यह चीज़ें नहीं देखी जा रही है इसमें और एक बहुत ज्यादा बड़ी common problem यह है मतलब common problem जो थी COVID-19 में वह भी इसमें नहीं देखी जा रही है वह सास की तपलिक जैसे कि कोविट-19 में बहुत से लोगों कि सास की problem होती थी उनको सास लेने में नहीं होती थी उनको बहुत ज्जा धिएटर की जरूरत रहती थी उनको oxygen की जरूरत रहती आपने देखा है कि वह इन्टीलेटर के capital की जहने गई है आज भी हम अगर देखते हैं लाशों की लाशे ऐसे दिखती रहती थी आज भी अगर वो नजारा अगर आकों के सामने आता है तो बहुत ज्यादा तपली होती है कि उस ताइम वो टाइम ऐसा था कि हम कुछ नहीं कर पा रहे थे हाला कि मेरे कुछ पर भी यह टाइम भीता है तो मैं बहुत ज्यादा इमोशनल हो जाता हूँ जब चीज़े अब याद करता हूँ तो वो भी प्रॉब्लम नहीं हो रही है तो यह चार जो सिम्टमस है वो माइकरॉन में नहीं हो रहे हैं अगर आपको यह वीडियो थोड़ा भी पसंद आया हो फ्रेंट तो वीडियो को लाइक किजए और चैनल को सब्सक्राइब किजए और ऐसे ही वीडियो देखने के लिए आपको यह वीडियो कैसा लगा और आपको ओर कौनसे वीडियो चाहिए तो वीडियो के नीचे जो कमेंट बॉक्स है उसमें कमेंट कीज़े और मुझे बताएए कि आपको किस में वीडियो बनाओगा वीडियो पूरा देखने के लिए थैंक यू सो मच